तो जैसा कि आप जानते हैं कि aeroplane हवा में उड़ता है, लेकिन क्या उसको चलाने के लिए एक नॉर्मल इंजन का इस्तेमाल किया जाता है, जो अपने हम कार में या फिर बाइक में इस्तेमाल किए जाते हैं? क्या ऐसा इंजन यूज़ होता है? नहीं। अगर आप अगर ऐसा सोचते हैं तो आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। aeroplane में इस्तेमाल किए जाने वाले इंजन को कहते हैं jet engine. इस jet engine को चलाने के लिए बहुत ज़्यादा फ्यूल लगता है और आज हम इसी वीडियो में बताने वाले हैं कि ये jet engine क्या होता है और कैसे काम करता है और इसके पीछे का क्या राज है। तो चलिए आगे हम शुरू करते हैं। जैसा कि आप इस फोटो में देख पा रहे हैं, यही वो चीज़ है जिसकी वजह से aeroplane को धक्का लगता है, मतलब कि यही jet engine है। तो चलिए हम देखते हैं क्या है। तो ये जो चीज़ आप जो देख पा रहे हैं, ये jet engine के अंदर का है। तो इसमें आपको दिख रहा होगा कि जहाँ से पीछे से जो धुआँ जो फेंक रहा है, ये जला हुआ है, आग की तरह फेंक रहा है। तो ये क्या है? और आगे ठंडा टाइप का हवा है, ये क्या है? तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जब aeroplane जब चलता है तो आगे का जो पंखी है उसमें हवा ठंडा वाला जाता है। अब वो ठंडा हवा जाने की वजह से वो कंप्रेसर में पास किया जाता है, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है उंगली से। फिर उस कंप्रेसर में air को कंप्रेस किया जाता है। फिर उसके बाद लगा हुआ होता है कंबस्शन चैम्बर। उस कंबस्शन चैम्बर में फ्यूल डाला जाता है और आग लगा हुआ होता है। अब उस आग लगे होने की वजह से क्या होता है कि गर्म होता है हवा और उसका प्रेशर भी बढ़ता है और उसका टेम्परेचर भी बढ़ता है। उसकी वजह से वो जब पीछे जब निकलता है तो न्यूटन्स थर्ड लॉ की वजह से कि हाई प्रेशर है, पीछे हाई प्रेशर, जैसे कि गुब्बारा में हाई प्रेशर से निकलता है तो गुब्बारा आगे जाता है, सेम वैसे ही होता है जब इसमें जब पीछे हाई प्रेशर से जब निकलता है air तो आगे aeroplane को आगे धक्का लगता है और इससे हम लोगों का काम होता है और यही jet engine का मेन वर्किंग है। तो अब हम जानेंगे और क्या क्या इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें लगी हुई होती हैं। जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हैं कि कंप्रेसर के बाद आपका लगा हुआ है कंबस्शन चैम्बर और उसके बाद कुछ लगा हुआ है। वो जो चीज़ लगा हुआ है वो है टरबाइन। वो टरबाइन पे क्या होता है कि जब कंबस्शन चैम्बर से जब हीटेड और हाई प्रेशर air जब जाता है तो उसको टरबाइन पे मारा जाता है, तो टरबाइन उससे गोल गोल घूमने लगता है और गोल घूमने की वजह से क्या होता है कि रोटेशन जनरेट होता है और उसी रोटेशन का इस्तेमाल करके हम लोग कंप्रेसर को नचाते हैं और air को कंप्रेस करते हैं। और फिर दूसरा चीज़ आप नोज़ल देख रहे होंगे। नोज़ल क्या है, वो क्या करता है कि जो एरिया है उसको कम करता है। अब जैसे बड़े से अगर हम लोग पाइप अगर दबाते हैं, पाइप को पतला करते हैं तो प्रेशर से पानी निकलता है, वही सेम चीज़ है, इसमें प्रेशर से हवा निकलेगा और स्पीड मिलेगा। बस तो ख़त्म करते हैं यहीं पे, और हमारे ride with engineer channel पे ज़रूर आइए करें।